रीवा में 160 फीट गहरे बोर्वेल में फसे मयंक को बचाया नहीं जा सका 45 घंटे चले रेस्क्यो ऑपरेशन के बाद वह बोर्वेल के भीतर 42 फीट की गहराई पर मिट्टी पत्थरों के बीच दबा मिला उसके शरीर में कोई हल चल नहीं थी मेडिकल टीम उसे ने कर अस्पताल पहुँची जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दिया जला पंचायत सीईओ सौरव सोनवडे ने भी मयंक की मौत के पुष्टी की है सेम डॉक्टर मोहनियादों ने मयंक की मौत पर दुख जताया है उन्होंने का कि पीडित परिवार को रेट क्रॉस की और से चार लाख रुपए के आर्थिक सहायता दी गई है सीम ने त्योंथर जनपत के सीई ओ और एस डियो पी एच ए को ने लंबित करने के नरदेश दिये है बता दें कि रीवा में जनिह थाना शित्र के मनिका गाउं में मयंक पिताव विजय आदिवा से शुकरवार दो पहर करीब साड़े तीन बज़े से चार बज़े के बीच खुले बूर वेल में हिर लिया था गरामिरों ने अपने स्तर पर तुरंट उसे निकालने की कोशिश शुरू की खबर मिलते ही पुलिस और प्रशासनी कदिकारी मौके पर पहुँचे एंडियारिफ और स्डी ई आरिफ की टीमों को बुलाए गया था आठ जेसी भी मशीनों से खुदाई की गई ड्रिल मशीन से बनाई सुरंग मैंक को निकालने के लिए बूर वेल के पैरलल आठ जेसी भी मशीनों से खुदाई की गई साट फीट से अधिक खोदने पर पानी निकला आया इसके चलते रेस्क्यू रोगना पड़ा पानी खाली करने के बाद ड्रिल मशिन से बोर्विल तक पहुँचने के लिए सुरंग बनाई गई सख्त मिटी आने पर मशिनों की जगा मैनूल खुदाई की गई काम के दौरान सुरंग में दुबारा पानी निकला आया इसे मोटर पंप से बाहर निकाला गया इसके बाद रेस्क्यू टीम रवीवार दोपहर करीब पौने एक बजे मईंग तक पहुच पाई छे साल का मैंक अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था तब ही खुले गढ़े में गिर गया था मुक्य मंत्री ने रेस्क्यू आपरेशन की मौनिटरिंग की रेस्क्यू आपरेशन के दौरान मैंक के पिताब विजए माशीला, दादा हिंचलाल, आदिवासी, नानी निर्मला समेत परीजन और स्थाने ग्रामीन घटना स्थल पर ही बैठे रहे उनके सलामती के लिए दौाएं मांगी गई मेडिकल टीम के साथ एंबुलिंस और टेक्नेशन भी मौके पर थे मुक्य मंत्री डॉक्टर मोहनियादों ने खुद्रेस्क्यू आपरेशन की मौनिटरिंग की डेप्टेस सीएम, राजिंदर शुक्ल, सांसत जनार्दन मिश्रा, त्योंथर विधाएक सिधार्थ तिवारी और रीवा से कॉंग्रिस की लोग सभा प्रत्याशी नीलम मिश्रा भी मैंक के पारिजनों से मिलने पहुँची थी रीवा जिले के मानिका दाओ में बोरविल में गिरे मासुम बच्चे मैंक को प्रशासन की लगतार और अथक प्रयासों के बाद हम नहीं बचा सके मन अथाह दुख और पीड़ा से भरा है इश्वर दिवंगत आत्मा को शांती एवं पारिजनों को यह गहन दुख सहने की शक्ति प्रदान करे पीड़ित बच्चे के पारिजनों को रेच क्रोस की और से चार लाख रुपए के आर्थिक सहायता प्रदान की गई है दुख कि इस घड़ी में मैं और मध्यवरदेश सरकार माइंग के पारिजनों के साथ घड़ी है इस मामले में जो आप देही ताय करते हुए CEO जनपत त्यूंथर एवं SDO PHE त्यूंथर को निलंबित करने के निरदेश दिये है मेरा आप सभी से अनुरोध है कि ऐसे बोर्वेल को ढखक कर रखे ताकि इस तरह की घटनाओं को भविश्य में रोका जा सके हमारा पता है जाब टो नाइज बेल टो ने जिरो एफ डबल टो से अनुरोध है